बुन्देलों की सुनो कहानी बुन्देलों की बानी में पानी दार यहां का पानी आग यहां के पानी में बुन्देल खंड उत्तरप्रदेश के दक्षण में स्थित एक बड़ा पहाडी इलाका है जिसमें अनेक छोटी बड़ी रियास्ते हुआ करती थी जालों, छांसी, हमीरपुर, चित्रकूट, महोबा, ललितपूर, बान्दा ये सभी नगर इसी क्षेतर में आते हैं इस शेतर की इतिहास के हर इस्तर पर शौर्य और वीरता की गाथाएं अंकित हैं यहां का इस्थापत्य बीते अतीत की गवाही देता प्रतीत होता है अईश्वर्य और शौर्य के निशानों से परपूर्ण महलों और किलों को आज भी हम यहां देख सकते हैं तो आएए चलते हैं वीरों की इस भूमी के सांस्कृतिक सफर पर सिंघासन हिल उठे राजवशों ने भ्रिकुटी तानी थी बूढे भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी संसत्तावन में वो तलवार पुरानी थी बुंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी जहासी की बंगरा पहाडी परिस्थित ये दुर्ग यू तो बनवाया था 1613 इस्वी में ओर्चा के राजा वीर सिंग्जु देव ने लेकिन ये जाना गया वीरांगना रानी लश्मी बाई की वीरता के कारण गेटवे ओफ बुंदेल खंड यानी जहासी आने वाला हर परेटक इस दुर्ग के दर्शन करने अवश्याथा जहासी पहुज और बेतवा नदी के मध्य स्थित एक एतिहासिक नगर है जो उत्तरप्रदेश की वीर भूमी बुंदेल खंड का प्रवेश्द्वार कहलाता है मूलतह प्राचीनतम पत्थरों से निर्मित जहासी का ये अभेद्य दुर्ग आसपास की पहाड़ियों का जैसे राजमुक उठो वीर बुंदेलों और मराठाओं द्वारा शासित जहासी का प्राचीन नाम बलवंद नगर था अगर आप बुंदेल खंड को महसूस करना चाहते हैं तो आपको एक बार जहासी के संग्रहाले जरूर आना चाहिए जहांसी की आयतिहासिक और सांस्कृतिक विरासत को स्वयम में समेटे ये संग्रहाले आपको बुला रहा है यहाँ पर टेरा कोटा और कांसी की सुन्दर प्रतिकृतियां है यहाँ पर सुन्दर पेंटिंग्स है और इसके अलावा भी बहुत कुछ है लेहाजा आपका जहासी मूजियम जहासी संग्रहाले आना बेहद आवश्यक है ये है जहासी का नगर संग्रहाले जहां सनरक्षित हैं चंदेल राजवंश के अस्त्रशस्त्र, मूर्तियां और बहमूल्य वस्त्रों के साथ गुप्त वंश की एक प्राचीन चित्र दर्शक दीरगा जो दर्शकों के लिए मुख्य आकरशन का केंद्र है संग्रहाले में टेराकोटा, कांस्य, पांडुलिपियां, चित्रकला और प्राचीन सिक्के भी संग्रहीत हैं पुनिलखंड की हिर्दय स्थली, जहांसी, इसकी विशेष्टा ये है कि राजा भोज ने अपने पंचांग को दुरस्ट करने के लिए भारत का केंद्र बिंदू ढूलने की कोशिश करी, तो उन्हें जहांसी को चुना और उसकी पुष्टी कारांटार में सर्वेव इंडिया ने अपने सर्वेव के द्वारा ये गोशित किया कि जहांसी ही भारत का केंद्र स्थान है बुंदेल खंड में संगीत का बहुत महत्यू है और इस तरह की चौपालें जो आप इस समय देख रहे हैं हमारे इर्दगिर्द यहां पर बहुत आम हैं इस समय हम जहांसी से 65 किलोमेटर दूर मौरानिपूर के रौनी नामक गाओं में हैं और इस मंदिर के नीचे हमारे साथ यहां पर हैं रामाधीन आ रहे हैं जो ओल इंडिया रेडियो के भी हाई ग्रेट के आर्टिस्ट हैं बहुत उम्दा कलाकार हैं इनके फोग का कोई ज आजिस कोईशा हो परिखार हो परिखार हो अटिस्ट हो का कईशा हो तो पर बतिस्ट ही हमारे साथ ग्रेट के घर ने आजिश्ट रगायी नाजिपन पगिशा हैं दभिखार हैं तल्रवईश्या कलायी वोरो तो हमी हमी तोर अकर जाओ हे है है वह कैना हो बढ़त अर हैं, पहुलजया हो वहाल अर य만ड़त कैना हो वहाल वहा है कैना वहाँ कमार में ऑपड़! पिराक टे न काई कि पैना ये तखाई, ये खालेटे डेलि नगराशावताOLi, हेश्चरम। तो आप देखिए ये रमाधीन आरे ने बुंदेल खंड की गर्बी का एक नजारा पेश किया और यहां पर श्रंगार का भी महत्व है श्रंगार का भी कुछ हो जाए कादी गार पोलें ञाद जोई हों ताल दे गंत आद काद्ट आरे श्रंगार्ब का भी मुझार श्रंगार पेश्यकस में बुने मुझा का भी महत्व है कवाक श्रंगार हुआ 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 है हुआ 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 है इस धर्दक धर्यका जितना भी गुणगान किया जाए जितना भी उसका पिलस्थि की जाए वो कम है यहां की नदिया यहां के पहार यहां की बनस्पती यहां का साहित दुम्या में कहीं नहीं है यहां की जो बड़ी-बड़ी नदिया है कएन धसान पहुज बेतवा पीते है चंबल का जल आठ पहर पहरे पे ठाणो सैज पहरुआ बंदया चल मैं चाहूंगा कि माननी कुछवाहा जी सरस्वर हमें कुछ सुनाएं बहुत अच्छा गाते हैं रामायन तुल सी कही तान सेन जम्राग सोई या कलिकाल में कही इसरी फाग इसरी ऐसे कभी है जैसे भरतरी सतक है सरंगार सतक, नीती सतक वेराग सतक इसी परकार इसरी ने अपनी किताबों में चोकडिया कहते हैं उसे चंद का भेच चाल लायनों का तो बुंदेली में इसरी ने बुंदेल खंड का पूरा जो कहना चाहिए यहां की संस्कृती है, कल्चर है जैसे उनों का एक रोमांटिक गी सुनाएं आपको, उनकी नायका नहीं मिल नहीं कापी दिनों से तो बुंदेल के से ले काई श्री ने का गई मन की हरन मुनैया, आज द खानी नय्या, ठेट बुंदेल करनी ने पत्तन पत्तन ढूल फिरे हम, ढूली सबैं डरैया का गई मन की हरन मुनैया, कुगा बावरी सबिरे ढूले, ढूले कुगा तलैया का गई ताल बेहट का किला बुंदेल खंड क्षेत्र के जनपद ललितपूर में मांसरोवर जील के किनारे इस्थित है इस किले को सन 1618 ईस्वी में भारत शाह द्वारा निर्मित किया गया था इस किले पर राजा मर्दन सिंग का शासन था जिन्होंने 1857 के स्वाधीन का संग्राम में अंग्रेजों के वरुद्ध रानी लक्ष्मिबाई का साथ दिया था इस किले के अंदर तीन मंदिर हैं जो अंगद, हनुमान जी और नर्सिंग भगवान के हैं देवगड से लगभग 93 किलोमीटर दूर स्थित है, छोटी छोटी पहाडियों से घिरा 35 मीटर उचा माता टीला बांध इसका निर्मान 1958 में हुआ था, लगभग 20 किलोमीटर क्षेत्र में फैला ये बांध पर्यटकों को खूब रिजाता है जहासी से 49 किलोमीटर दूर बेतवा नदी पर सन 1909 में सुखवा दुखवा बांध का निर्मान हुआ पर्साद के मौसम में जहरने वाला लगभग 1 किलोमीटर लंबा जहरना बेतवा नदी के नीचे बनी सुरंग से देखने पर पर्यटकों का बर्बस मन मोह लेता है कि इस समय सूर्य देवता अस्ताचल को जा चुके हैं गोधूली बेला है और हम बुंदेल खंड के ग्रामीर क्षेतर में आपको विशेश रूप से लेकर आए हैं कुछ खास चीज दिखाने और बताने के लिए बुंदेल खंड की संस्तित का बेहद महत्वपूर्ण अंग है यहां का खानपान जो प्रदेश के बाकी खानबान की तुलना में आप काफी भिन्न मान सकते हैं और यहां के लोग भात, डाल, कढ़ी, बरामगोरा, पापर, कोंच, कचरिया, बिजोरो, खांड, घी, मांडे, मिर्च काचूर्ण और आमकाचार जैसी वस्तूओं को अपने भोजन में खास तोर पर शामिल करते हैं साथ ही रोज के खाने में यह पूरी कचोड़ी, पपरिया, खाजे, तिरकारी, मालपुआ, लडवा, मोहन भोग, खीर, खुर्मी-खुर्मा इसके अलाबा पूरी चक्ति, आदी पकवानों का प्रोग भी करते हैं मुझे पूरा विश्वास है कि यह सारे नाम चुनते-सुनते आपके मूह में हलका-हलका पानी आने लगा होगा और जादा पानी ही आएगा जब हम यह खाना चक कर आपको दिखाएंगे यह देखिए खास बुंदेरखंडी टिशेस इसका नाम ठैठला है यह खाजा है यह ठडूला है दालका यह गुनी इंदर्सा और यह बतियां इसके अलावा यह भजिया यह दूसरे प्रकार के खीचला यह चावल के खीचला यह मगोरा यह बड़ा तैयार हो गया है तीचे कडी बन रही है ताल पक रही है और बहुत कुछ है जो आपको मिश्राजी आके बताएंगे तो भई यह है बुंदेल खंडी कुजीन यहां के लोग कभी इस्वरी कहते हैं मुर्का देख स्वाद कच मुर्का खटी कड़ी कड़ी है यह है कड़ी मुर्का देख स्वाद कच मुर्का खटी कड़ी कड़ी है और बुंदेलों के बराबरों की बुंदेलों के बराबरों की ना कोई बराबरी है भारती ग्रामीड परिवेश में बैलगाली की उप्योगिता हमेशा से रही है और आज भी है मुंदेलखंट छेत्र में ललितपूर में देवगण के रास्ते में हमें भी दो बैलों की सुन्दर जोड़ी के साथ एक बैलगाली के दर्शन हुए और हम अपना लोब संवरन नहीं कर पाए और धीरे धीरे इस बैलगाली पर देवगण के रास्ते को चल पड़े ललितपूर जनपत से 33 किलोमीटर की दूरी पर बेतवा नदी के दाहिनी ओर और विंध्य परवत शंखलाओं के दक्षण पश्चिम भाग में इस्थित देवगण एतिहासिक गुप्त काली रिसमारकों के लिए जाना जाता है आठवी से सत्रहवी शताब्दी तक ये स्थान जैन धर्म का प्रमुख केंद्र रहा पहले प्रतिहारों और फिर चंदेलों ने देवगण पर शासन किया यहां बेतवा नदी के किनारे 41 जैन मंदिर थे जिन में से अब 31 ही शेश पचे हैं और ये परियटकों और शधालों की आस्था का केंद्र हैं यहां 19 मानिस्तंभ और दीवारों पर उतकीर्ण 200 अभिलेखों सहित कुल 500 अभिलेख प्राप्थ हुए हैं पुरा तत्व की द्रिष्टि से देवगड पुरा तत्व संपदा से परिपूर्ण एक विश्व प्रसिद्ध स्थान है जिसे बेतवा नदी का आईलेंड कहा जाता है लगबग 1200 साल पुराने गुप्त कालीन दशावतार मंदिर में हम आ चुके हैं ये मंदिर लाल बलुए पत्थर से बना है और ये भगवान विश्व का मंदिर है हम साफ देख सकते हैं कि भगवान विश्व शेश शाई हैं शेश नाक पर विश्राम कर रहे हैं कहते हैं एक कथा ये भी है कि नीचे जो पांच आक्रतियां आप देख रहे हैं ये पांच पांडव हैं और बीच में द्रौपती भी हैं तरह तरह की कहानिया क्विम्बदंतियां इसके बादे में जुड़ी हुई हैं बहरहाल ये मंदिर इस पूरे बुंदेल खंड़क्षेत्र का एक अध्भुत परेटा के स्थल है दुप्तिकालीन स्थापत्यकला का ए ये देवगढ़ का दशावतार मंदिर गुंदेल खंड की आत्रा करते करते हम बेतवा के किनारे आगे हैं इस समय सुबह के दस बजे हैं लेकिन आप ध्यान से सुनिये आपको जींगुर की हलकी हलकी आवादें सुनाई पर रही होंगी जी हां हम भगवान महावीर वंध्य जीव विहार में हैं और यहां पर जो प्राचीन बुद्ध गुफाएं पाई गई हैं वो यहां इस उचे पहाड़ पर सौ मीटर दूरी परिस्थित हैं अब हम वहां चलेंगे और मिलकर उस बुद्ध गुफा को देखेंगे आए चलते हैं देवगण की इस परवत शंखला में मेरे पीछे कुछ देखा आपने भगवान बुद्ध यहां धर्म चक्र प्रवर्तन की बुद्रा में है कहते हैं आज से लगभग एक हजार वर्ष पूर्व इस बुद्ध गुफा का निर्मान हुआ था और आजकल यह गुफा बुद्ध अन्वायों के बीच शद्धा का केंद्र बनी हुई है इस गुफा को खोज़ने वाले ललित्पूर के पत्रकार रविंद्र दिवाकर हमारे साथ है रविंद्र जी कैसे गुफाक्तु जी आपने यह 19 जून 2013 की बात है हम लोग यह जानकारी मुझे हो इता ही समूत्र मंथन है आगे तो उसको समूत्र मंथन खुषते खुषते जाओ यहां पर आए तो समूत्र मंथन के वजाए अगवान को ते थाई कि हम लोग धन्य हो गए कि बहुत धर्म हिंदु धर्म और जैन दर्म का अनुटा मेर नहां मिला तो यह सारी चीज़ें को दुनिया के लिए नय सिरे से प्यदा हुए और नय चमस्कार प्यदा हुआ तो मलेशिया से जापान से और ठाइलेंड से श्री देशों के विदेशिया यहां आते हैं और इन को फाओं को हैंग रोक्स को देखके अपने को यहां आते हैं झालेंदे से उस्टे चौथी शताब्दी से बारवी शताब्दी तक देवगढ, मूर्तिकला और इस्थापतिकला के एक शेत्र में विश्विख्यात हो चुका था। सबसे पहले चौथी शताब्दी से आठवी शताब्दी के बीच दशावतार मंदिर का निर्मान हुआ। उसके पश्चात आया बर्मन सामराज जी, उसके राजा कीरती बर्मन ने एक जैन कन्या से विवाह किया। तो इस प्रकार कीरती बर्मन और उनकी पत्नी ने मिलकर यहाँ पर अनेक वैश्व और जैन मंदिरों का निर्मान कराया। उसके पश्चात आए चंदेल सामराज में तो कहा जाता है कि यहाँ पर मूर्तिकला की एक बहुत बड़ी कारिशाला इस्थापित हो चुकी थी जहां दुनिया भरके मूर्तिकला के विशिशग्या आकर कारिक्या करते थे आज यहाँ पर जितनी भी जैन प्रतिमाये हैं उनके केश विन्यास और उनके पूरे फिगर को देखकर आप कह सकते हैं कि वो दुनिया के विविध क्षेत्रों के मूर्तिकला के जो विशिशग्या है उन ही के हाथों का कमाल है तो इसलिए कभी ने कहा है थे धर्म प्रेमियों कला प्रेमियों आओ गढ़ देख देवगढ़ आँखें सफल बनाओ हा मैं जानी के तो मैं जानी का का चर्प साबड़ एर्मादear देख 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 सुर् Deepakaran का तो मैं जानी हानी जीाद प्मार ने मार, तहु जवा दो जबाले मार. जीाद जवा जो जवा जबाले मार. और यहां के गाउं की तो संस्कृति का तो कहने क्या है यहां के गाउं की संस्कृति के बारे में आपको बताएं पाठिक जी हमारे जो लोकल कभी है अब देजी उन लेखते हैं नेहकीन दिया सिर्म की उठे हिलो देन कलेव रोज खेत पे जाये खेत की रानी जुनई चनन की रोटी लेके धरे सीस पे पानी मोरा भरो मठा गड़वा को जीरो दयो बघार और लाल मिरच की चटनी पर हैं सब ब्यंजन बलिहार दाहने तनक दयो मुखमोर मुस्क्या के के दैसो कारू आजैयो बाजोर चलो तुम उन गावन की और फसलें कैथ करोंदी कांकर मेह के कैथ करोंदी कांकर मेह के महुल से रस भर से ओ गद्री गद्री अम्यां देखें गोरी को मन तरसे बर्वा सागर जैसा की नाम से लगता है कि कोई समुद्र होगा लेकिन ये 260 वर्ष पुरानी एक जील है जिसे ओर्चा के महाराजा उदित सिंग ने तटबंधित करवाया था जील के पास एक बर्वा सागर किला है जहां से जील के चारों और बसे बर्वा सागर नगर का मनोरम परिद्रश दिखता है जराई का मठ ये देवी अंबा को समर्पित एक बहुत ही सुन्दर मंदिर है ये लाल बलुवे पत्थर से बना मंदिर है जो चार छोटे छोटे मंदिरों से चारों कोनों से घिरा हुआ है ये मंदिर प्रारंभिक प्रतिहार वास्तुशिल्प का एक उतक्रिष्ट उदाहरण है वीरता और शोर्य बुंदेल खंड की मिट्टी में है महोबा में जन में आलहा और उदल भी प्रसिद्ध वीरियोधा थे और इनके किस्से, इनकी कहानिया, इनके गीत आज भी महोबा में क्या पूरे बुंदेल खंड में घर-घर में सुनाए जाते है इन दोनों के बारे में कवी जगनिक ने विस्तार से लिखा है पूरे लिखा थे लिखा है महोबा जहासी से 140 किलो मीटर दूर प्राचीन शक्तिशाली चंदेल राजवंश की राजधानी हुआ करती थी और इन्हों ने नवी शताब्दी से जार्वी शताब्दी के बीच बुंदेल खन परशासन किया था चंदेल महान योध्धा और निर्माता थे जिन्होंने कई अभूत पूर्व वास्तुकला के प्रियोक किये और ये सूर्य मंदिर उन्हें से एक है पौरानिक संदर्भों को समेटे एतिहासिक कालिंजर दुर्ग उत्तरप्रदेश के बुंदेल खंडक्षेत्र के बांदा जन्पद में विंध्य परवत माला के पूर्वी छोर कालिंजर परिस्थित है। ये दुर्ग भारतवर्ष के अपराजे और विशाल दुर्गों में से एक है। सनातन धर्म के लोग इस परवत को बहुत पवित्र मानते हैं। यहां भगवान शिव के भक्त बहुत बड़ी संख्या में आते हैं। प्राचीन काल में ये जयशक्ति चंदेल सामराज्य के अधीन था। जयशक्ति चंदेल के बाद ये कई राजवशों जैसे चंदेल राजपूतों के अधीन तस्मिशताद्दी तक और उसके बाद अर्मूद गजनवी, कुतुबुद्दीन, एबक, हुमायूं और शेरशाह सूरी प्रमुख थे लेकिन उन सब को पराजय का मुह देखना पड़ा। अनेक प्रयास करने के बाद भी आरंभिक मुगलबा शाह भी कालिंजर के किले को जीत नहीं सके। 1545 में मुगलों को पराजित करने वाला एक मात्र भारती राजा शेरशाह सूरी था जिसने कालिंजर दुर्ग पर कबजा करने की नाकाम कोशिश की और वीर बुंदेलों द्वारा मारा गया। इस दुर्ग में कई प्राचीन मंदिर हैं जिन में से कई तो तीसरी से पाँच के पाए गए हैं कालिंजर का दुर्ग प्राचीनतम शिल्प कला का एक अद्भुत और अप्रतिम उदाहरन है। भूमी और रामायान परंपरा का शुभारंभ चित्रकूट की इसी पुर्ण्य धरा से हुआ। मर्यादा पुरुशोत्तम भगवान श्री राम ने माता जानकी और अनुज लक्ष्मन के साथ अपने वनवास का अधिकांश समय यहीं वितीत किया। चित्रकूट में 56 छोटे बड़े मंदिर हैं जो रामायान की गाथा से जुड़े हुए हैं। जिन में प्रमुक हैं हनुमान धारा, कामतगीरी और स्फटिक शिलाव। चित्रकूट से लगभग 19 किलोमीटर दूरी परिस्थित है गुप्त गोदावरी। पावन निर्मल प्राकृतिक जल स्रोतों से आपलावित एक विशाल गुफा और इस गुफा के अंदर शीतल जहरने का जल प्रवाह निरंतर होता रहता है। गुफा से बाहर आकर जलधारा दो कुंडों में गिरती है और यहीं से लुप्त हो जाती है। कहते हैं कभी यहीं राम घाट पर तुलसी दास को भगवान श्री राम ने तर्शन दिये थे। चित्र कूट के घाट पर भई संतन की भीड तुलसी दास चंदन घिसें तिलक दें ही रगबीर। इसलिए राम घाट की संध्यारती का शद्धालों के लिए विशेश महत्व है। कोट तीरत, वंपाशूर्थ दिवांगना, हन्मान धारा, नर्शेंग धारा, बंदर चुलेगे। इस पहाड में ऐसे कुंति गुंतिये गाई है। फिर वहां से कुट्य हो गई है। वास्तव में बुंदेल खंड के सांस्कृतिक अनुभव को हम नारियल के फल से तुल्ला करके आसानी से समझ सकते है। बुंदेल खंड एक नारियल की तरह से है। अंदर से सरल, मनमोहक, लोक संस्कृति और बाहर से वीरों की तरह सकत। विशाल जीलों और शांदार फिलों में बुंदेल खंड क्षेत्र की सांस्कृतिक और एतिहासिक विरासत का आधार हमें मिलता है। जो बहादुर योधाव के गौरवशाली इतिहास से भी भरा हुआ है। जबकि लोककला, नृत्य, संगीत और सांस्कृतिक परंपरा हैं। बुंदेल खंड के सरल, स्वरूब और रंगीन संस्कृति को दर्शाते हैं। उम्मीद है बुंदेल खंड की ये सांस्कृतिक यात्रा आपको पसंद आई होगी। नमस्कार। भुंदेल बुंदेल भुंदेल बुंदेल ववडम तुम उम्म पुम झाल झाल